हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा चार सामाजिक ज्ञान सप्ताह एक की worksheet हल करेंगे। उपविषय भारत एक परिचय। तो चलिए worksheet हल करते हैं। बच्चों, आप देख सकते हैं आपकी worksheet में भारत का मानचित्र दिया गया है। यह राजनीतिक मानचित्र है। आप इस मानचित्र को ध्यान से देखेंगे क्योंकि worksheet में जो भी प्रश्न हैं वे सभी इस मानचित्र से संबंधित हैं। चलिए अब worksheet में दिए हुए प्रश्न उत्तर करते हैं। प्रश्न एक, रिक्त स्थान भरिए। यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, भारत, हरियाणा, उत्तर, हिंद, उत्तर प्रदेश। हमें सही शब्द को रिक्त स्थान में भरना है। पहला, हमारे देश का नाम डैश है, तो यहाँ लिखेंगे भारत। दूसरा, मानचित्र में ऊपर की ओर डैश दिशा को दर्शाया जाता है, तो यहाँ लिखेंगे उत्तर। तीसरा, भारत के दक्षिण में डैश महासागर है, तो यहाँ लिखेंगे हिंद। चौथा, दिल्ली के सटे राज्य डैश तथा डैश हैं, तो यहाँ लिखेंगे हरियाणा, उत्तर प्रदेश। दिल्ली के सटे राज्य हरियाणा तथा उत्तर प्रदेश हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न दो, भारत के मानचित्र को देखकर सही उत्तर चुनिए और अपनी कॉपी में लिखिए। तो यहाँ पर प्रश्न पूछे गए हैं और प्रत्येक प्रश्न के कुछ विकल्प दिए गए हैं। आपको सही विकल्प को चुनकर अपनी कॉपी में लिखना है। क, भारत के कितने राज्य हैं? तो यहाँ सही विकल्प है ब अट्ठाईस। ख, भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो सही विकल्प है आठ। भारत में आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। ग, भारत के उत्तर में स्थित राज्य कौन सा है? तो यहाँ सही विकल्प है हिमाचल प्रदेश। घ, भारत के दक्षिण में स्थित राज्य कौन सा है? तो यहाँ सही विकल्प है केरल। चलिए आगे बढ़ते हैं। च, भारत के पश्चिम में कौन सा सागर स्थित है? तो यहाँ सही विकल्प है अरब सागर। छ, कौन सा राज्य बंगाल की खाड़ी से सटा है? तो यहाँ सही विकल्प है आंध्र प्रदेश। ज, इनमें से कौन सा राज्य अरब सागर से सटा है? तो यहाँ सही विकल्प है गोवा। झ, कौन सा राज्य भारत के सबसे पूर्व में स्थित है? तो यहाँ सही विकल्प है अरुणाचल प्रदेश। चलिए आगे बढ़ते हैं।
प्रश्न तीन, मुख्य चारों दिशाओं के नाम लिखिए। तो यहाँ पर हमें मुख्य चार दिशाओं के नाम लिखने हैं। सबसे ऊपर उत्तर, इसके नीचे दक्षिण, दाएं हाथ की तरफ सीधे हाथ की तरफ लिखेंगे पूर्व और बाएं हाथ की तरफ उल्टे हाथ की तरफ लिखेंगे पश्चिम। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न चार, उगते सूर्य के साथ पहाड़ों का सुंदर चित्र बनाइए और महसूस कीजिए कि आप वहाँ पर घूमने गए हुए हैं। तो बच्चों, यहाँ पर आपको सूर्य के साथ पहाड़ों का सुंदर चित्र बनाना है और महसूस करना है कि आप वहाँ पर घूमने गए हैं। यह कार्य आप स्वयं करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीवन कौशल परिवार के साथ संबंध। प्रश्न, अपने परिवार के सदस्यों का नाम लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर आपको अपने परिवार के सदस्यों के नाम लिखने हैं। आप अपने परिवार के सदस्य के नाम लिखेंगे और उनसे अपना रिश्ता भी लिखेंगे। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ पर अपने परिवार के सदस्यों के नाम लिख रहा हूँ और रिश्ता। पहले श्री रामलाल पिताजी, श्रीमती रीना माताजी, साहिल भाई, राधा बहन, अमर मैं स्वयं।
तो बच्चों, ये worksheet यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.